टेश्वी आदो ड़ं हो, तो किसी एक विधानस अचेतर में पईयदल चलके दिखा देए. टेश्वी आदो की क्या पहचान है?. टेश्वी आदोन ने समाज के लिए कौन सा अचा पराक्रम किया है जिसके लिए हम उसपोठि-पड़ी करें. तेजस्वी आदो की पहचान ये है, कि उलाली आदो के लड़के हैं, जो आगमी नववा फेल है, वो बता रहा है कि हम बिहार के विकास का रास्ता बता दे हुए, जिसको ये नहीं मालू है कि GDP क्या है और GDP ग्रोथ क्या है, तेजस्वी आदो को मैं चुनोती दे रहा हूं, ज तेजस्वी आदो, डम हो, तो किसी एक विधान सवा छेतर में पैदल चलके दिखा दे, यातरा को क्या निकलेंगे, पचीस गाड़ी आगे, पचीस गाड़ी पीछे, एर कंडिशन बस में बैट के, खाने का दुगो चारगो फोटो जारी करेंगे, दुगो मुरेठा बाने करेंगे, चारगो लोगों को गाली को लाउज करेंगे, कहानी खतम, फिर लोगों को भरमाएंगे कि हम सरकारी नोकरी दे देंगे, देखिए ये लोगों को कैसे मुर्ख बनाते हैं, ये लोगों, कहता है 10 लाख लोगों को नोकरी देंगे, नितिस कुमार, खड़ा हुआ ग तेइस लाख लोग ही बिहार में सरकारी नौकरी करते हैं आई ये बेवकूप बनाने वाले नेता कर रहें कि हम 10 लाख के साल में दे देंगे चपरासी से लेके मुख्य सचीव तक हर आदमी की काउंटिंग किजेगा तो सिर्फ 23 लाख लोग 1.97 परसेंट लोग ही सरकारी नौकरी में हैं और कहता है हम सरकारी नौकरी देखे बिहार को सुधार देंगे अगर मान मिलिया जाए कि दे देगा तो 90 परसेंट लाखरी को तो नौकरी से कोई लेना ही देना नहीं ना है ना होगा तो उसकी यातरा को क्या देखे बैच तेस्वी आदोग की क्या पहचान है तेस्वी आदोग ने समाज के लिए कौन सा इसा पराकरम किया है जिसके लिए हम उस बट्टी पढ़ी करें तेस्वी आदोग की पहचान ये है कि लालु आदोग के लड़के हैं लालु आदोग का दल है RJD तो उसके वो नेता है आपका अपना दुकान है तो आपका लड़का उस दुकान करना है मालिक बन जाएगा उसके लिए उसको कुछ परास परिश्रम तो करना नहीं है लेकिन दुकान से लोग समान खरीदने आएं तब न आपको कुछ उसकी चमता इक बित्वता देखी जाएगी तो यस्वी आदो आर्जेडी के लीडर है और लीडर इसलिए हैं कि वो लालू यादो के लड़के हैं इतनी उनकी पहचान है इसके आगे की पहचान उनको बनानी है तो उसके लिए परिश्रम करना पड़ेगा काम करना पड़ेगा, करके कुछ दिखाना पड़ेगा, अभी तक ऐसा कुछ दिखा नहीं, ना पिध्यार्थी के तोर पर उन्होंने बहुत बड़ा कोई तोप मारा है, तोप छोड़ा है, जो आदमी मुख्य मंत्री देखिए, मैं ये नहीं मानता हूँ कि डिगरी पाने से क कोई आदमी समझदार हो जाएगा, हम लोग के माबाप, दादी, हर परिवार में ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिके नहीं लेकिन बहुत समझदार हैं, परिस्थिती वस आप पढ़ाई नहीं कर पाए, स्कूल नहीं था, सादन नहीं था, पैसा नहीं था, वो बात समझ में आ तो यह नहीं मानू है कि GDP क्या है और GDP ग्रोथ क्या है, वो बता देगा कि बिहार का सुधार कैसे हो जाएगा, मतलब जो बिहार, जो कह रहा है कि हम सोचलिस्थ, हमारे पुरोधा, हमारे पुर्खेओं का समाजवाद है, समाजवाद का जो डेफिनिशन खड़ा होकर नहीं देखे हुए तो, क्या सोचलिस्थ है, सोचलिजम है क्या खाली ये बता दो, बता दो हमाल लेंगे, आपको निता हमाल लेंगे, दस दिन कोचिंग ट्यूशन करके आओ, आपके कैमरे पर कह रहा हो, दस दिन कोचिंग ट्यूशन कर लो, रट लो, उसके बाद कैमरे पर आकर सोशलिजम पर पांच मिनट बोल कर बताओ कि सोशलिजम है क्या क्या है समानता क्या है समाजवाद इतना हलका मत कीजिए ये बिहार में पिछले तीस वरस में जो सट के उपर गंजी पहन ले उसी को आप लोगों ने नेता बना दिया ना जिसको भासा का ज्यान है ना विशे का ज्यान है ना सब्दों का समझ है जो जितना गलत बोल रहा है जो जितना बड़ा लंपठ है उसी को आप लोगों आते ही जमीनी नेता है इसलिए ये दुर्दसा